दोस्तों दुनिया में कुछ ऐसे वाटर स्लाइट्स बनाए गए हैं जिसमें राइड करने पर आपको बेहद ही खतरनाक experience मिलता है अगर आप सभी आम वाटर स्लाइट्स से बोर हो चुके हैं और आपको लगता है कि वाटर स्लाइडिंग बच्चों का खेल है तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना क्योंकि आज हम आपको इस वीडियो में ऐसे वाटर स्लाइट्स दिखाएंगे कि आपके होस उड़ जाएंगे तो चलिए देखते हैं कौन से हैं वो दुनिया के 10 सबसे रोमांचक और खतरनाक वाटर स्लाइट्स नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सूरज और आप देख रहे हैं सीक्रेट केंग समिट प्लमिट दोस्तों फ्लोरीडा का समिट प्लमिट यूएसे का सबसे अनोखा वाटर स्लाइट है जहां पर आपको चारों तरफ बर्फ से ढकी उची उची पहाडियां और इन पहाडियों के उपर बना एक लकडी का छोटा सा घर दिखाई देगा और इस घर में से ही शुरू होती है ये वाटर स्लाइट जिसकी उचाई 120 फीट है जोकी 12 मंजला इमारत के बराबर है दोस्तों यहां सलाइट करने में अच्छे-च्छों के रोंटे खड़े हो जाते हैं आपको बता दें यहां से सलाइट करते समय आपकी स्पीड लगभग 97 किलोमिटर पर आवर तक पहुंच जाती है जहांसे स्लाइड करते समय डर तो लगता है पर आपके चारों तरफ बर्फ का सुन्दर नजारा भी दिखेगा दोस्तों आपको बता दें ये दुनिया के 10 सबसे उचे वाटर स्लाइड्स की लिस्ट में शामिल है यूनिवर्सल वॉलकेनो बे दोस्तों ये वाटर स्लाइड फ्लोरीडा के औरलेंडो में स्थित है और ये यहां पर काफी फेमस है आपको बता दें इस वॉलकेनो बे पर तीन स्लाइड्स बनी हुई है कोकिरी बॉडी प्लांग, काला एंड टानुई और इन तीनों की हाइट सेम है जो की 125 फीट है दोस्तों इन वाटर स्लाइड से राइड लेने के लिए आपकी कम से कम 4 फीट की हाइट और 30 किलो का वजन होना जरूरी है 70 डिगरी के एंगल पर बनी ये वाटर स्लाइड अच्छे अच्छों के पसीने छोड़ा देती है आपको बता दें ये दुनिया की टॉप टेन हाइस्ट वाटर स्लाइड में शामिल है इस वाटर स्लाइड से उड़ता धुआ, हॉरर म्यूजिक और ट्रांस्पेरेंट ट्यूब्स आपको बेहद ही रोमांचक एहसास कराएंगे दोस्तों ये है दुनिया की सबसे लंबी वाटर स्लाइड जो चाइना के शहर लीश्वी में मौझूद है ये वाटर स्लाइड 8,933 फीट लंबी है जो पहाड के एजस पर बनाई गई है गने जंगल के बीच पहाड की चोटी से शुरू होने वाली ये वाटर स्लाइड पहाड के बीच जिग जैग होते हुए नीचे आती है इस वक्त इसकी स्पीड 30 किलो मेटर पर आवर होती है इस वाटर स्लाइड की सबसे खतरनाच बात ये है कि इसका आखरी हिस्सा कांच यानी गलास का बना है जिस पर स्लाइड करके अच्छे अच्छों के रोंगते खड़े हो जाते हैं सन 2019 में इस वाटर स्लाइड को दुनिया की सबसे लंबी वाटर स्लाइड होने की वज़ा से गिनीज बुक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया था एकवालूग दोस्तों ये वाटर स्लाइड आस्ट्रेलिया में ज्थित है और इस स्लाइड में जाने के लिए आपका बेहधी साहसी होना जरूरी है साथी आपकी हाइड कम से कम 3 फीट 11 इंच और वजन 45 से 130 किलो के बीच होना चाहिए इसमें आपको एक चेंबर पर हाथ क्रॉस करके खड़ा कर दिया जाता है और कुछ देर बाद ही इसका फ्लो तूट जाता है और आपको 56 फीट की उचाई से ड्रॉप कर दिया जाता है इसके बाद आप पूरे 360 डिग्री घूमते हैं सुनामी सर्ज, शिकागो दोस्तों ये दुनिया की सबसे लंबी वाटर कोस्टर स्लाइड है जो उपर से नीचे की और स्पीड बढ़ाने की बचाए नीचे से उपर की तरफ स्लाइडर को ले जाती है जिसके लिए इसमें हाई फ्लो वाटर जेट्स लगाए गए है तेज बहाओ के साथ इसकी खतरनाक ट्विस्ट एंड टर्न्स इसे और भी दिल्चस्प बना देते हैं इस वाटर स्लाइड की हाइट 86 फीट है और लंबाई 950 फीट जबकि इसकी स्पीड 45 किलोमेटर पर आवर है ये वाटर स्लाइड 29 मई 2021 को लोगों के लिए खोल दी गई थी और कुछी समय में ये दुनिया की सबसे फेमस वाटर स्लाइड की लिस्ट में शामिल हो चुकी है इस वाटर स्लाइड में मौझूद टनल्स में लाइटिंग इफेक्ट्स लगाए गए हैं जो इसे और भी दिल्चस्प बना देते हैं इन सैनो ये वाटर स्लाइड ब्राजिल में स्थित है और ये इतनी उचाई पर है कि यहां से आपको अट्लांटिक ओशन भी दिखाई देगा दोस्तों ये 134 फीट की उचाई पर है जिसे आप 14 मंजला बिल्डिंग से भी कमपेर कर सकते हैं यहां से स्लाइड करना कमजोर दिलवालों के बस की बात नहीं आपको बता दें ये दुनिया की सबसे उची और सबसे तेज वाटर स्लाइड में से एक है जिसमें लेट कर आपको सीधा 90 डिगरी के एंगल से नीचे गिरने में 5 सेकेंड लगते हैं जिसकी रफतार लगभग 105 किलोमेटर प्रती घंटे तक हो जाती है दोस्तों इस वाटर स्लाइड का लूपत उठाने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं हलाग कि ये थोड़ी छोटी राइड है लेकिन इसमें मजा बहुत आता है L2 दोस्तों आस्ट्रिया में मुझूद ये वाटर स्लाइड दुनिया की ऐसी वाटर स्लाइड है जिसमें दो लूप है ये वाटर स्लाइड बहुत ही खतरनाक है जो अच्छे अच्छों के पसीने चुड़वा देती है दोस्तों यहां drop से पहले और slide के दौरान बहुत ही भयानक music चलाया जाता है जो इस water slide को और भी खतरनाग बना देता है यह water slide 25 मीटर उची है पहले लूप में 40 मीटर तक गिरने के बाद आप 65 किलोमेटर पर आवर की speed पर पहुँच जाते हैं फिर आप और 40 मीटर गिरते हैं और दूसरे लूप में एंटर हो जाते हैं दोस्तों यह बेहद रोमांचक water slide है किलिमन जारो दोस्तों यह water slide ब्राजील में बनाई गई है और इसकी height 164 feet है जिसे guinese book of world record के मताबिक दुनिया की सबसे उची water slide होने का खिताब मिला है दोस्तों यह water slide इतनी खतरनाक है कि यहां के local लोग इस पर चढ़ने का risk नहीं लेतें लेकिन tourist इस water slide का मज़ा लेने के लिए दुनिया भर से यहां आते हैं दोस्तों यह water slide लगभग 17 मंजला इमारत के बराबर है 164 feet की उचाई पर 60 degree का जुकाव होने की वज़े से इस पर slide करने वाला कुछ ही second में 100 km पर hour की speed पकड़ लेता है यानि slide सुरू होने के 5 second के बाद ही वो पूल में जागिरता है दोस्तों यह water slide इतनी खतरनाक है कि औसतन इसके उपर चड़ने वाले हर 20 लोगों में से सिर्फ एक ही इस water slide से नीचे आता है बाकी के 19 लोग इसकी उचाई देखकर ही इस पर slide करने से इनकार कर देते हैं इस water slide के बारे में कहा जाता है कि इस पर से सर्फिरे लोग ही slide करते हैं आरसिलर मित्तल water slide लंदन दोस्तों यह है आरसिलर मित्तल slide जिसे असल में slide के लिए नहीं बलकि 2012 के ओलंपिक event के लिए बनाया गया था और जब event खत्म हो गया तब लोगों के कहने पर इसे water slide का रूप दे दिया गया दोस्तों आपको बता दें यह 376 feet की उचाई पर है यहां से टेड़े मेड़े होते हुए slide नीचे तक आती है जिसमें कुछ जगहों पर slide transparent है और कुछ जगहों पर अंधेरा है जिससे रोमांच और बढ़ जाता है एकवड़क दोस्तों यह water slide एक Disney cruise जहाज के डिक पर बनाई गई है और यह दुनिया की सबसे मज़दार water slide मानी जाती है आपको बता दें यह दुनिया की पहली ऐसी water slide है जो किसी cruise ship पर बनाई गई है और अपनी तरह की दुनिया की बेहद ही अनोखी slide है इस water slide में आप एक 765 feet लंबी transparent tube से होकर गुजरते हैं जिसकी उचाई 46 feet होती है इसके अंदर से आपको समंदर के खुबसूरत view देखने को मिलेंगे आपको ऐसा लगेगा जैसे आप समंदर के उपर हवा में slide ले रहे हूँ यह ride लगभग एक मिनट की होती है आपको बता दें इस water slide को तेज हवा और तुफानी मौसम में बंद कर दिया जाता है दोस्तों अदर आपको मौका मिले तो आप इन में से कौन से water slide पर जाना चाहेंगे हमें comment करके बताएं और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे like जरूर करें और ऐसे ही interesting videos देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करना ना भूले मिलते हैं आपसे एक और वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखें बाई बाई